आपका हार्डिक स्वावत करता है दोस्तों आज मैं जो टॉपिक लेके आए हूँ वो है एक हफ़ते में वजन कम करने के लिए अजवाइन, बालचीनी और वीरे का प्रयोग दोस्तों मोटापा कहीं बीमारियों की जड़ है ये सबी जानते हैं पर इससे मुप्ती पाना इतना आसान भी नहीं होता यहां वजन कम करने में यानि की मोटापा जटाने से संबंदित कुछ आसान उपाय दिये गए हैं जिन्हें रोजाना अपना कर आप सिर्फ एक हफ़ते में यानि की साथ दिन में वजन कम कर सुडॉल काया एक बार फिर से पाया जा सकता है अगर आप मुटापे से परिशान है तो दालचीनी का प्रयोग करें क्या दालचीनी आपके फैट को कम करती है बिल्कुल नहीं लेकिन ये आपके शरीर में अधिक साथ को बन्ये से रुपती है अगर आप लगाता अस्वस्त थाथ दीवन शैली को अपनाते हैं और अस्वस्त खाते हैं तो दालचीनी वजन गितानी की योजना में आपकी किसी भी तरहा कोई भी मदद नहीं कर सकती है बेशक्त आप दालचीनी की भारी मात्रा की खपत ही क्यों ना करें लेकिन दालचीनी की बहुत अधिक मात्रा आपके शरीर में उच्छ विशाक्त के सर्ग को जन्म दे सकता है आए जाने दालचीनी वजन कम करने में कैसे मदद करती है दाल्चीनी वजन कम करने में मददकार है दाल्चीनी से आपका पेट हमेशा भरा हुआ मेस्दूस होता है दाल्चीनी ताक्रुदिक पाचन है जो की भोजन को पच्चने में मदद करती है दाल्चीनी पेट के स्वास में सुधार करती है और एक शक्तिशाली अंटी बैक्टेरियल होने के कारण पेट के बुरे बैक्टेरिया से चुटकारा बिनाने में भी मदद करती है दालशीमी सापी आसिद को कम स्टोर करती है और उज्जा का स्टर एकाजगरता और सतरकता में मदद करती है दाल्चीनी कैसे करें इस्तेमाल वजन कम करने के लिए आप दाल्चीनी शहर और पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं दाल्चीनी एक गुनकारी माना जाता है जो काफी प्राने जमाने से ही ग्याथ है अगर डालचीनी में शहर भी मिनाया जाए तो उसका असर जुगना बढ़ जाता है इसके लिए एक पैन में एक गलास पानी उबाल कर इसमें थोड़ी मात्रा में डालचीनी और शहर डाल कर इसे अच्छी तरहा मिस्ट करें अब इसे आप रोज खाली पेट पिएं इससे आपको कुछी दिनों में फर्क लिखने लगेगा या फिर वजन कम करने के लिए एक चमल डालचीनी पौडर में शहर मिलाकर रोजाना इसका सेवन करें इससे वजन कम करने में आपको काफी फायदे मिलेंगे प्रेंट शहर डालचीनी और निम्बू का रस वजन कम करने के लिए निम्बू का रस भी काफी कारगार है निम्बू के रस को तालचीनी और शहर के साथ मिनाकर इसका सेवन करने से आपको दुगना फायदा मिलेगा साथ ही ये कुलिस्ट्रॉल के सर्थ को भी संतूरी प्रखने में मज़िदकार हुटा है नाश्टा करने के आदा घंटा पहले या फिर एक छोटा चमट शहर के साथ दालचीनी चाय रोज़ पिये इसके अलावा आप सलाज, सूप, कॉप्टी आदी में भी दालचीनी पॉडर छिड़ात कर भी खा सकते हैं फ्रेंग्स अब हम आपको बताएंगे की कैसे आप दीरे का प्रयोग कर सकते हैं फ्रेंग्स दीरा एक ऐसा मसाला है जो की खाने में बहतरी स्वाथ और खुश्वर देता है इसकी उप्योगिता केवल खाने तक ही सीमेच नहीं है बलकि इसके कई स्वाथ सिना भी होते हैं फ्रेंग्स कई रोगों में दवा के रूप में इसका इस्थिमाल या जाता है जीरे में मैंगनीज, लोहतत, मैगनीशियम, कैल्शियम, जिंक और फॉस्परस धरपूर माता में होता है इसे मेकसिको, इंडिया और नौट अमेरिका में बहुत उक्योगिया जाता है इसकी सबसे खास्यत ये हैं कि ये वजन तेजी से कम कर देता है वजन कम करने के साथ ही ये बहुत सारी अन्य बीमारियां से बचाता है जैसे कि कुलिस्ट्रॉल कम करता है, हार्ट अटैक से बचाता है, स्मरन शक्ति बढ़ाता है, खून की कमी दूर करता है और पाचन तंत्र ठीट कर गैस वा आंटन ठीट करता है फिंक पहला जीरा पानी दो बड़े चमल जीरा एक ब्लास पानी में भिकोकर रात भर के लिए रख दे सुभाई से युबारने और गर्म चाय की तरहा पियें बचा हुआ जीरा भी चबाने इसके रुज़ाना सेवन से आपके शरीर में किसी भी तरह की अनवेशक चर्वी शरीर से बहा निकल जाती हैं दूसरा दही के साथ जीरा पाउडर जीरे को आप वजन पम करने के लिए किसी भी तरह खा सकते हैं इसके लिए 50 ग्राम दही के एक चमल जीरा पाउडर लिना कर रोज खाएं तीसरा है नीम्बू, अद्रक और जीरा अद्रक और नीम्बू दोनों जीरे की वजन कम करने की ख्षमता को बढ़ाते हैं इसके लिए गाजर और थोड़ी सब्दियों को उबाल लें इसमें अद्रक को कदकस कर लें, साफ ही उपर से जीरा और नीमू का रस दा लें और इसे रात में खाईए, आपका वजन जल्दी ही कम हो जाएगा दोस्तों, अब हम आपको बताएंगे की कैसे अच्वाइन का उप्योग करके मुटापय घटाया जा सकता है वैसे तो अच्वाइन बड़ी ही काम की चीज है, मगर इसका एक साइदा मुटापय को भी कम करने के काम आता है जी हाँ, ये बात काफी कम लोग चानते हैं कि अच्वाइन का पानी रोज सुभा खाली पेट पीने से मुटापा प्राक्रिटिक रूप से कम हो जाता है अच्वाइन का पानी पीने से शरीर का मेताबॉलिजम बढ़ता है जिसकी वज़ाँ से कार्ब तठा, साट बर्न होने की प्रत्रिया शुरूर हो जाती है तो अगर आप भी अपने बड़ते हुए वजन से परिशान है तो कुछ दिनों तक इस नुपके को आजमाईए और असर देखिए आईए जांते हैं अज़वाइन का पानी बनाने की विधी और रिजल्ट पाने के लिए किम की चीजों से परियस रखना है फ्रिंस अज़वाइन का पानी बनाने के लिए समाधरी और विधी पचास ग्राम अज़वाइन लें आप चाहे तो 25 ग्राम भी ले सकते हैं पर 50 ग्राम से ज्यादा रभाप शाली बहुत हो जाता है अच्वाइन को एक ग्लास पानी में रात भर के लिए भी गोकर छोड़े और फिर सुभा पानी को छान ले उसके बाद पानी में एक चमर शहर्द मिक्स करें और सुभा खाली पेश पी लें यदि आप चाहे तो उसी अच्वाइन को दूप में सुखा कर फिर से दूसरे दिन भी प्रयोग कर सकते हैं लेकिन तीसरे दिन नहीं अच्वाइन का प्रयोग करना होगा तिब अच्वाइन के पानी को 45 दिन लगातार पिये आपको पाइदा जरूर निलेगा वैसे तो आपको इसका असर मास्ट 15 दिनों में ही दिखने लगेगा पर अगर प्रभावी परिणाम चाहिए तो 45 दिन लगेंगे और वजन कम होना आपके शरीर के प्रकार पर भी निर्भर करेगा इस पानी को पीने से आपका 5 किलो वजन कम होगा पर अगर आप इसी वीमारी से पीडित नहीं होंगे तो प्रेंट ये थे एक हफ्टे में वजन कम करने के लिए अच्वाइन, दार्चीनी और जीरे का पयोग आप भी इन चीजों का इस्तेमाल कीजे और अपना वजन दिकाए थाइक्स पो वाच्टी ना वीडियो प्लीज लाइक, शेर और सब्स्क्राइब अबचाना थाइक्स प्लीज लाइक्स प्लीज लाइक्स प्लीज लाइक्स